नमस्कार शास्त्री जी महाराज जी के द्वारा आप लोगों को आज एकादशी व्रत पर्व के बारे में बताया जा रहा है। आज हमारा पर्व एकादशी का है। एकादशी गुरुवार के दिन प्रातः नौ बज के अड़तीस मिनट से प्रारंभ हो रही है और शुक्रवार को सुबह आठ बजकर के नौ मिनट तक चलेगी। यह जो पर्व है उदया तिथि में मान्य होता है, क्योंकि जिस तिथि में सूर्य का उदय होता है वह तिथि सर्वोपरि मानी जाती है। तो आपके एकादशी का जो पर्व है वह सत्रह सितंबर 2021 को शुक्रवार के दिन पड़ेगा। और इस व्रत का क्या महत्व है, एकादशी क्यों रखनी चाहिए? शास्त्रों के अनुसार अर्थ, धर्म, काम, मोक्ष से मुक्ति प्राप्ति कराने वाला यह व्रत, एकादशी का व्रत बहुत ही महत्वपूर्ण और लाभकारी माना जाता है। इस व्रत को करने वाला व्यक्ति सभी बंधनों से मुक्त होकर के मोक्ष और वैकुंठ की प्राप्ति पाता है, क्योंकि एकादशी व्रत के जो इष्ट देवता हैं वो नारायण है और नारायण की उपासना करने वाला करने वाला व्यक्ति हमेशा नारायण के मार्ग पे जाता है और नारायण का हमेशा स्थान वैकुंठ में विराजमान होते हैं। तो वैकुंठ की प्राप्ति की इच्छा रखने वाला जो भी प्राणी हमारे साथ है, जुड़े हुए हैं, वो यह है कि एकादशी का व्रत बहुत ही श्रद्धा भाव से रखते हैं। एकादशी के व्रत में क्या-क्या नहीं करना चाहिए बहुत महत्वपूर्ण है। एकादशी के व्रत में यदि आपने भोजन नहीं किया तो आपका व्रत हो गया, और एकादशी के दिन जितना कम जल आप पिएंगे और चावल खाना विशेषतः परहेज है, जो व्रत नहीं रख सकते हैं उन लोगों को एकादशी के दिन मीट, मछली, अंडा, लहसुन, प्याज ऐसे वस्तुओं का परित्याग करना चाहिए। और चावल तो विशेषता करना चाहिए, क्योंकि चावल और पानी और दूध तीनों ही चंद्रमा के कारक माने जाते हैं। एकादशी के दिन तीनों चीज़ों में परहेज है कि जितना कम जल पी सकते हैं बहुत अच्छी बात है। अगर आप दूध ना पिए एकादशी के दिन तो बहुत अच्छी बात है, और चावल तो कतई आपको नहीं खाने चाहिए, क्योंकि चंद्रमा का कारक जो होता है, चंद्रमा मन का कारक है और मन ही हमारी बुद्धि का संचालन करता है। तो चंद्रमा का अगर हम परहेज नहीं करते हैं एकादशी के दिन तो हमारा चंद्रमा हमारी बुद्धि में विकार उत्पन्न करता है और नाना प्रकार की दशाएं पैदा करता है, हमारा दिमाग अस्थिर होता है। और जिसकी लग्न में चंद्रमा होता है ऐसे व्यक्ति प्रायः लोगों से धोखा खाते हैं, क्योंकि उनके जीवन में स्थिर संतुलन नहीं होता। तो मेरा सभी से निवेदन है कि एकादशी के दिन अगर व्रत नहीं रख सकते हैं तो चावल दूध का परहेज अवश्य करें। और यह तब कब और कैसे हुआ है, नारायण भगवान ने इस व्रत की लिए देवर्षि नारद जी को विशेष वरदान प्राप्त किया है। देवर्षि नारद जी ने एक हजार वर्ष तक निर्जला एकादशी व्रत किया था, उन्हें देवर्षि नारद की उपाधि प्राप्त हुई। निर्जला व्रत का मतलब होता है कि जिस दिन हम कुछ भी जल पान न करें, निर्जल जल का भी हम सेवन न करें और उस व्रत को कायम रखें, उसे कहते हैं निर्जला एकादशी। यदि हम दशमी तिथि लगते ही अपना भोजन जल सब त्याग देते हैं और द्वादशी लगने के बाद हम पारण करते हैं। यह व्रत का विशेष महत्व है, क्योंकि दशमी को जो वैष्णव संप्रदाय के लोग होते हैं एकादशी का विशेष महत्व मानते हैं। वो सभी लोग प्रायः दशमी को एक दिवस भोजन करते हैं, एकादशी को निर्जला रखते हैं और द्वादशी को उदया तिथि में नहा धो करके नारायण भगवान की पूजा पाठ करके उसके बाद एक टाइम ही भोजन करते हैं। और द्वादशी को चावल खाने का विशेष महत्व है। अगर आप एकादशी को चावल नहीं खाते तो द्वादशी को उसी का महत्व है, क्योंकि शास्त्र कहता है यदि आपने एकादशी के दिन चावल ग्रहण किया है तो आप रेंगने वाले कीड़े बनेंगे, जो सफ़ेद प्रकार का कीड़ा होता है, जो ज़्यादातर प्रायः गंदी नालियों में पाया जाता है, क्योंकि ब्रह्मा की इसमें श्राप है, विष्णु भगवान का वरदान है कि अगर द्वादशी को आप चावल ग्रहण करते हैं तो आपको मोक्ष की प्राप्ति होती है। द्वादशी को चावल का दान भी करना चाहिए और साथ ही साथ चावल ग्रहण भी करना चाहिए। और आपको बता दूं कि इस तरीके के व्रत करने वाले जो हमारे संप्रदाय सनातन पद्धति में है, उनको अर्थ धर्म का मोक्ष की प्राप्ति होती है। एकादशी का व्रत सुख शांति समृद्धि प्रदान करने वाला है, क्योंकि ब्रह्मा करो तो दीर्घायु, विष्णु करो तो संपदाम। विष्णु भगवान जो हमारे लक्ष्मी नारायण हैं वो सुख समृद्धि संपत्ति को बढ़ाते हैं। तो प्रायः जो लोग एकादशी का व्रत रखते हैं उनके जीवन में धन धान्य की वृद्धि होती है, सभी मोक्ष बाधाओं से प्राप्ति होती है और वैकुंठ धाम में जाकर के विराजमान होती है उनकी आत्माएं। तो आप सभी से निवेदन है कि एकादशी का व्रत पूरे मन और भावना के साथ कीजिए और हो सके तो एकादशी का व्रत के दिन कुछ ऐसे उपाय कीजिए जो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। यदि आप एकादशी के दिन कोई ऐसा महत्वपूर्ण उपाय करते हैं जिससे नारायण अति प्रसन्न होते हैं, तो उसके बारे में हम आगे अभी एपिसोड में चर्चा करेंगे कि हम एकादशी के दिन ऐसे कौन कौन से उपाय करने चाहिए जो हमें मोक्ष की प्राप्ति दे सकते हैं और मृत्यु लोक में हमें संपूर्ण सुखों का उपभोग करा सकते हैं। नारायण देवता के द्वारा यश, बल, बुद्धि, कीर्ति और संपदा की प्राप्ति होती है। तो चलिए हम आगे चर्चा करेंगे कि हमें एकादशी के दिन कौन कौन से ऐसे उपाय अवश्य करने चाहिए।